या एक इधर है, एक इधर है, दोनों इधर opposite direction कर रहे हैं, तो क्या होगा उनके बीच में? Collision की chances होगे, यहने के टकराव होगा, टकराव होगा तो क्या होगा? There is some loss of their energy, कौन से energy है? Kinetic energy, प्रोप्रों के अगर वोग कर रहे हैं, velocity hand में, और motion की बज़ा से कौन से energy होती है kinetic energy होती है तो आपस में जब उनके बीच में collision होगा तो उनकी kinetic energy जो है वो कम हो जाएगी और कि उनकी velocity कम हो जाएगी ठीक है तो ऐसे ही कम होती जाएगी तो वो positive end तक अब electrons को move परके कहां पहुँचना है towards the positive end of the battery तो positive tunnel पर या positive end पर उनको पहुचना है लेकिन अगर उनके बीच में collision ही होता रहेगा तो वो वहां तक नहीं पहुच पाएगे और current constitute नहीं होगा यानिकि current जो है वो नहीं बनेगा तो इसके लिए हम क्या करते हैं हम electric field apply करते हैं यह हमारा conductor हो गया अमने जो है इसके ends पे एक cell लगा दिया यानिके electric field अमने यहाँ पर provide कर दिया तो पहले क्या हो रहा था electrons जो थे वो random direction में मूँव कर रहे था कोई करनी कोई करनी लेकिन जैसे ही हमने electric field लगाया उन्होंने क्या कर दिया एक particular direction में जो है per unit length अब क्योंकि velocity है वो move कर रहे है तो उन्हों पर force लग रही है तो force का formula क्या होता है according to the newton's second law of motion f is equal to ma होता है और electric field क्या होता है force per unit charge मतलब charge पर force लगाई जाती है उसको भी हम electric field बोलते है so from first and second हमारे पास क्या है यहां से आप f की value निकाल लीजे ठीक है आप यहां से f की value निकाल लेंगे तो f is equal to आपका e के हुआएगा ठीक है अब इस charge की जिएकर अगर आप electron की बात कर रहे है तो आप e भी ले सकते हैं ठीक है force हम e ही लेकर चल रहे हैं ठीक है charge मतलब अब ही हम यहां पे electron कंसिडर कर रहे है ठीक है हम positive charge भी कंसिडर कर सकते हैं आप क्यों भी रख सकते हैं ठीक है तो यह होगा हमारा ठीक है second equation so from first and second हमारा रहा